नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्न सेन भारती। आज हम बात करेंगे रेलों के किरायों को लेकर। रेल यात्रियों के लिए अच्छी खबर सामने आई है। बता दें कि कोरोना काल में ट्रेन किराए में बढ़ोतरी की मार झेल रहे यात्रियों के लिए अब राहत की खबर सामने आई है। बता दें कि रेलवे ने मेल व एक्सप्रेस ट्रेनों के लिए विशेष टैग हटाने तथा महामारी से पहले के किराए पर तत्काल प्रभाव से लौटने के आदेश जारी कर दिए हैं। बता दें कि जब से कोरोना वायरस की वजह से लगे लॉकडाउन में ढील दी गई थी, रेलवे केवल विशेष ट्रेन चला रहा था। बता दें कि इसकी शुरुआत लंबी दूरी की ट्रेनों से हुई और अब यहाँ तक कि कम दूरी की यात्री सेवाओं को थोड़ा अधिक किराए वाली विशेष ट्रेनों के रूप में चलाया जा रहा है, ताकि लोगों से अपरिहार्य यात्रा से हतोत्साहित किया जा सके। यानी कि जो लोग जरूरी में यात्रा करना चाहते हैं वही सिर्फ यात्रा करें, बेवजह की यात्राओं से रोकने की बात जो है रेलवे की तरफ से की गई थी। रेलवे बोर्ड ने जोनल रेलवे को लिखे अपने पत्र में कहा है कि ट्रेनें अब अपने नियमित नंबर के साथ परिचालित की जाएंगी और किराया कोरोना से पहले की दर की तरह ही होगा। बता दें कि बोर्ड ने 12 नवंबर को जारी अपने पत्र में कहा है कि कोविड 19 महामारी के मद्देनज़र सभी नियमित मेल एक्सप्रेस ट्रेनें एमएसपीसी और हॉलीडे स्पेशल के रूप में चलाई जा रही हैं। ऐसे में अब यह फैसला किया गया है कि वर्किंग टाइम टेबल 2021 में शामिल सहित एमएसपीसी और एचएसपी ट्रेन सेवाएं नियमित नंबर के साथ परिचालित की जाएगी और किराया दिशा निर्देशों के अनुसार यात्रा के लिए संबद्ध वर्ग व ट्रेन के प्रकार पर आधारित होगा। रेलवे बोर्ड ने भले ही जोनल रेलवे को यह आदेश दे दिया है कि इसे तत्काल प्रभाव से लागू किया जाए, लेकिन टाइम टेबल नहीं बताया गया कि कब से यह लागू होगा। एक वरिष्ठ अधिकारी ने बताया कि जोनल रेलवे को निर्देश जारी किया गया है कि हालांकि तत्काल प्रभाव से जारी आदेश की तालीम में एक या दो दिन का समय लग सकता है। इधर एक अन्य अधिकारी ने कहा कि अगले कुछ दिनों में 1700 से अधिक ट्रेनें बहाल की जाएंगी। उन्होंने यह भी कहा कि ट्रेन नंबर का पहला अंक शून्य नहीं होगा, जैसा कि स्पेशल ट्रेनों में पहले हुआ करता था। हालांकि यह भी कहा गया है कि कोरोना के दौरान जारी गाइडलाइन अभी भी लागू रहेगा, जैसे कि रियायत यानी कि छूट, बेड रोल यानी कि बिस्तर और भोजन सेवाएं अभी भी अस्थायी रूप से बंद रहेंगी। बता दें कि रेलवे ने कोरोना काल के दौरान बंद रियायत के बाद रेलवे के राजस्व में काफ़ी इजाफा हुआ है। रेलवे ने यात्रियों के मद से 2021-2022 के दौरान तिमाही में पहली तिमाही की तुलना में 113 प्रतिशत से ज़्यादा की वृद्धि की कमाई की है। तो एक तरह से कह लें कोरोना काल के दौरान रेलवे के लिए एक मुनाफा का सौदा रहा और कोरोना काल के दौरान रेलवे ने जो है खास करके 113 प्रतिशत जो है उन्होंने मुनाफा कमाया है। हालांकि अब जो है रेलवे की तरफ से आदेश जारी कर दिए गए हैं और कहा गया है कि जो पुरानी दर है मेल और एक्सप्रेस ट्रेनों की वही ली जाए। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे इन खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।